जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने चैनल All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज सीआरपीएफ के क्लास का आप लोगों का जो है छठा दिन है और आज की video हम लोग देखने वाले हैं सीआरपीएफ एसआई के जो है प्रीवियस क्वेश्चन के पेपर के बारे में। यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं for the post of SI, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग नीचे स्क्रॉल करके फटाफट आ जाते हैं। आज के हम लोग जो है टॉपिक हम लोग देखेंगे जीके के जीएस के क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं। तो हम लोग फटाफट नीचे स्क्रॉल करके आ जाते हैं और हम लोग जो है यहाँ पर पचास नंबर से आप लोग सॉरी इक्यावन नंबर से आप लोग क्वेश्चन स्टार्ट है जनरल अवेयरनेस का, ठीक है। यहाँ पर आज के video हम लोग जो है पच्चीस क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस से देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक आप लोगों ने video को लाइक नहीं किया तो video को लाइक कर देना, यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ठीक है। तो हम लोग जो है जनरल अवेयरनेस के जो है सेक्शन पर आ चुके हैं जो कि पार्ट टू में है, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों के जो है इक्यावन से क्वेश्चन ये स्टार्ट है, आप लोगों को पचहत्तर तक आप लोगों का जो है क्वेश्चन चलने वाला है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, पहला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया, निम्न में से कौन से देश में सशस्त्र सेना नहीं है? तो इनमें से जो है आइसलैंड में जो है सशस्त्र सेना नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा सी। दो हज़ार सोलह ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित हुए थे? तो दो हज़ार सोलह में जो है ओलंपिक खेल जो हुए थे वो आप लोगों को रियो डी जेनेरियो में हुए थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, निम्न में से किसे ड्रैगन किंगडम कहा जाता है? तो ड्रैगन किंगडम जो है भूटान को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? भूटान को। भारत में ताजमहल किस मुगल शासक के द्वारा बनवाया गया था? तो यह जो है शाहजहां के द्वारा बनवाया गया था। भारत और चीन के बीच साइनो इंडियन वार किस वर्ष हुआ था? तो यह जो है आप लोगों का उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसका पीडीएफ आप लोगों को हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा है। तो आप लोग इस टेलीग्राम को डाउनलोड करके उसको प्रिंट आउट करा लीजिएगा ताकि आप लोगों को याद करने में काफ़ी दिक्कत न हो, ठीक है। तो यहाँ पर छप्पन नंबर क्वेश्चन पूछा गया, भारत ने बगलिहार बांध का निर्माण किस नदी पर कराया था? तो यह जो है चीनाब नदी पर कराया था। किस पर कराया था? चीनाब नदी, जो कि ऑप्शन नंबर सी है। दुनिया में सबसे प्राचीनतम समाचार एजेंसी है, तो दुनिया में सबसे प्राचीनतम समाचार एजेंसी जो है वो ए एफ पी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं अट्ठावन नंबर में जो कि पूछा गया है, किस देश में सभी पुरुष नागरिकों जो कि अठारह से सत्ताईस साल के हैं को एक साल तक सशस्त्र सेना में सेवा देना अनिवार्य है? तो यह जो नियम लागू हुआ है, यह नियम आपका जो है रूस में लागू है, ठीक है। सभी जो है अठारह से सत्ताईस साल के नागरिकों को जो है एक साल तक सेना में जो है जाना अनिवार्य है। भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो उस समय जो था उसमें जो है उपरोक्त में से कोई नहीं था, ठीक है। इस समय जो आप लोगों को जो है उपराष्ट्रपति जो आए हैं वो आप लोग हमको जो है comment बॉक्स में जरूर इस समय बताना, ठीक है। आप लोग मेरा आप लोग जो है चाहे तो आप लोग राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों को आप लोगों को हमको जो है comment करके बताना है। यह आज की इस video का जो है यही आप लोगों का क्वेश्चन रहने वाला है, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करके हम लोग आ जाते हैं, देख लेते हैं आप लोगों का साठवां क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया श्रीनगर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? तो श्रीनगर जो है वो झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है। किस नदी के? झेलम नदी के किनारे जो है श्रीनगर बसा हुआ है। एरिस्टमेंटिज्म, ठीक है, एस्टिग्मेटिज्म बीमारी किससे संबंधित है? यह जो है यह आंख से संबंधित है, ठीक है। महावीर और बुद्ध ने किसके शासनकाल में उपदेश दिया था? महावीर ने और बुद्ध ने जो है इन्होंने बिंबिसार के शासनकाल में जो है अपना उपदेश दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों का तिरसठ नंबर है। यहाँ पर पूछा गया मानव शरीर में कितने लीटर रक्त विद्यमान रहता है? तो इसमें जो है छह लीटर रक्त जो है विद्यमान रहता है। निम्न में से कौन सी लड़ाई ने भारत में मुगल शासक के भाग्य को बदल दिया है? तो यह जो है चौसठ नंबर का आंसर हो जाएगा आप लोगों का पानीपत का सेकेंड। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय रक्षा अकादमी जो है वो खड़गवासला में स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो है इस प्रकार के टाइप के जो है क्वेश्चन आप लोगों को शायद हमारे जो है दूसरे नंबर या फिर तीसरे नंबर के क्लास में आप लोगों को मिल जाएगा कि जो है वहाँ पर जो है कौन सा जो है आप लोगों का जो सेना अध्यक्ष है, या फिर कह सकते हैं उसका स्थापना किस सेना का अध्यापक स्थापना कब हुआ था, ठीक है, स्थापना, ठीक है। क्योंकि वहाँ पर जो है इस प्रकार के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसा कि आप लोगों ने हमने दिखाया होगा प्रीवियस का क्वेश्चन पेपर, तो वहाँ पर एक पूछा गया था कि आप लोगों का जो टेरिटोरियल आर्मी की स्थापना कब हुआ था। इस प्रकार से जो क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं, जैसे कि सीआरपीएफ की जो है स्थापना कब हुआ था, सीआरपीएफ का मुख्यालय कहाँ पर है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिस पर मैंने एक अलग से video बनाया हुआ, तो उस video का अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों का जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस क्रीड़ा स्थान संस्थान कहाँ स्थित है? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो है क्रीड़ा स्थान जो है वो आप लोगों का जो पटियाला में है। राष्ट्रपति लोक सेवा को भंग कर सकता है, तो यह कब भंग कर सकता है? जब प्रधानमंत्री का सलाह पर जो है केवल भंग कर सकता है, ठीक है। निम्न में कौन सा बिजली का कुचालक है? तो बिजली का जो कुचालक है वो आप लोगों का जो है कार्बन है, ठीक है। कार्बन जो है आप लोगों का बिजली का कुचालक है। निम्न इसमें से नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बिजली से चलने वाली रेलवे की सर्वप्रथम शुरुआत कब हुई थी? तो बिजली से चलने वाले रेलवे की जो है सर्वप्रथम जो शुरुआत हुई थी वो 1925 ईस्वी में हुई थी। श्वेत क्रांति के जनक कौन है? श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीस कुरियन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों का इकहत्तर नंबर है, बराबर पहाड़ियां अशोककालीन गुफा किसके नजदीक में स्थित है? तो यह जो है यह गया के स्थित है, ठीक है, गया के नजदीक में स्थित है। राष्ट्रीय मेटलर्जिक प्रयोगशाला कहाँ पर स्थित है? तो यह जो प्रयोगशाला है यह जो है जमशेदपुर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा है सुमेल कीजिए। तो इसको जो है सुमेल करना यहाँ पर जो है तिहत्तर का आप लोगों के जो है ये जो है, यह सुमेल है, ठीक है। गुलबर्ग जो है वो कर्नाटक में, बाकी सभी जो है आप लोगों को सुमेल नहीं है, ये गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है चौहत्तर नंबर, सरदार सरोवर प्रोजेक्ट कौन सी नदी पर स्थित है? तो सरदार सरोवर जो बांध है, है जो कि प्रोजेक्ट जिसके नाम से भी कह सकते, जिसको नरेंद्र मोदी जो ने है इसका उद्घाटन जो है जल्द में ही किया था, तो वो जो है आप लोगों का जो आप लोगों को नर्मदा नदी पर बनाया गया, ठीक है। इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। यदि आप लोग चाहते हैं मैं इस पर भी एक अलग से video बना दूं है, क्योंकि यहाँ पर इसका जो है आप लोगों का इसका नींव कब रखा गया था, इसका उद्घाटन कब हुआ था, यह कितनी लंबी है, यह कितनी इसकी ऊंचाई है, कितनी चौड़ाई है, इसका जो है आप लोगों को जो इसका ठेका लिया गया था बनवाने का, इसको कौन लिया था, यह कितने दूर से जो है पूरा कंप्लीट दिखाई देता है, यह सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बताऊं, किस नदी पर स्थित है, नदी से कितनी दूरी है इसकी है, सारी इन्फॉर्मेशन मैं उस video में आप लोग चाहते हैं तो मैं बता दूंगा, ठीक है। यदि आप लोग उसके लिए जो है आप लोगों को जो है comment करके हमको बताना पड़ेगा, ठीक है। ब्लैक होल के सिद्धांत का किसके द्वारा आविष्कार किया गया था? तो ब्लैक होल का सिद्धांत जो है एस चंद्रशेखर ने किया था, ठीक है। तो ये थे आप लोग आज जो है 25 टॉप 25 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ ये video आप लोगों को अच्छा लगा। यदि video अच्छा लगा तो video को लाइक कर देना। यदि चैनल पर नया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और आप लोग हमको जो है comment करके बताइए क्या मैं सरोवर, सरदार से सरोवर से संबंधित जो है मैं आप लोगों के लिए video लेकर आऊँ, सरदार वल्लभ भाई पटेल से संबंधित जितने भी आप लोग क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन मैं उसमें करा दूंगा, ठीक है। यदि आप लोग चाहते हैं कि मैं उस पर video लाऊं तो आप लोग comment करके हमको जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स ऐसे हम लोग नई जानकारी के साथ नई video मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।